मेरे प्रिय आत्मन, सहज योग में आज बुल्लेशाह का एक पद लेने जा रहे हैं। बुल्लेशाह का जन्म 1680 ईस्वी में हुआ और सत्रह सौ अंठावन ईस्वी तक पंजाब की धरती पर बुल्लेशाह बड़े प्यारे गीत गाते रहे। कहते हैं बुल्लेशाह, माटी कुदम करेंदी यार। अद्भुत बात कह रहे हैं इस पद में। सब माटी का खेल है, सब उछल कूद माटी का है। हमारा शरीर, हमारा जीवन मृण्मय और चिन्मय के मेल से बना है। पंचतत्व की काया है और भीतर चेतना है। लेकिन एक अद्भुत बात है कि माटी पर हमारी नज़र है, मृण्मय पर हमारी नज़र है, लेकिन चिन्मय पर हमारी नज़र नहीं है। और आश्चर्य की बात यह है कि सारा खेल चिन्मय खेलता है, लेकिन हम समझते हैं कि ये मृण्मय ही सारा खेल खेल रहा है। नज़र शरीर पर रहती है, नज़र कभी चैतन्य पर जाती नहीं। उसी पर व्यंग कर रहे हैं बुल्लेशाह कि माटी कुदम करेंदी यार। देखो कैसे माटी उछल रही है, माटी कूद रही है, माटी गा रही है, माटी नाच रही है और सारा जगत जैसे माटी का खेल होकर के रह गया है। कहते हैं माटी कुदम करेंदी यार, वाह वाह माटी दी गुलजार। और सारी रौनक जो तुम देख रहे हो ये क्षणभंगुर का है। सारी रौनक जो देख रहे हो वो केवल माटी का है और चारों तरफ ये माटी ही नाच रही है, गा रही है, उछल रही है, कूद रही है। जिसके लिए संत रविदास कहते हैं, माटी को पुतरा कैसे नचत है। सब माटी के पुतले हैं, क्यों आज हैं कल नहीं है। जैसे माटी गल जाती है ऐसे ही सब एक दिन नष्ट हो जाते हैं और जो भीतर शाश्वत है बस उस पर किसी की नज़र नहीं जाती और पूरी ज़िंदगी शाश्वत से वंचित रह करके केवल माटी के तल पर ज़िंदगी बीतती है। माटी को पुतरा कैसे नचत है। जैसे गुड़ियों का नृत्य होता है ऐसे ही कोई सूत्रधार है और गुड़ियाएँ नाचती हैं, ऐसे ही जो सूत्रधार है जो हमारे भीतर चिन्मय होकर के बैठा है उस पर किसी की नज़र नहीं है। सबकी नज़र पुतली पर है, गुड़ियों पर है, गुड़ियों के खेल पर है। उसी की ओर इशारा करते हुए कहते हैं, माटी को पुतरा और कैसे नचत है, देखे देखे। और जैसे पुतली का नृत्य होता है तो देखते हो वो देखती भी है, सुनती भी है, सारा नाटक करती है। ऐसे ही देखे देखे सुने बोले और दौड़ियो फिरत है। चलती भी है गुड़िया और नाच भी करती है, देखती है, सुनती है, वो सारे खेल करती है। ऐसे ही हम शरीर के तल पर सारा खेल खेलते हैं और जो भीतर शाश्वत तत्व है, शाश्वत चेतन तत्व है, उस पर हमारी नज़र नहीं जाती, उसका बोध हमें नहीं होता। और जब कुछ पावे तब गर्व करत है।
पुतली के खेल में भी यही होता है, कुछ मिल जाता है, धन या वैभव या प्रतिष्ठा या पद, तो पुतलियाँ बहुत ही गर्वान्वित हो जाती हैं और बहुत ही खुश हो जाती हैं। ऐसे ही जब हमें धन मिल जाता है, पद मिल जाता है, प्रतिष्ठा मिल जाती है, तो हम बहुत ही खुश हो जाते हैं। लेकिन हम में और उन पुतलियों में फिर अंतर क्या रहा? देखे देखे सुने बोले, पुतलियाँ भी तो देखती हैं, पुतलियाँ भी सुनती हैं, पुतलियाँ भी नाटक करती हैं, पुतलियाँ भी खुश होती हैं, नाराज़ होती हैं, और हम भी पुतलियों की तरह ही खुश होते हैं, नाराज़ होते हैं। तो फिर हम में और एक पुतली में, हम में और एक गुड़िया में अंतर क्या रहा? जब कुछ पावे तब गर्व करता है। कुछ मिल जाता है, पुतलियों के नृत्य में भी दिखाया जाता है कि किसी को कुछ मिल गया तो खूब अहंकार हो गया। तो ऐसे ही हम मनुष्य होकर के भी अगर पुतलियों जैसा ही व्यवहार कर रहे हैं तो फिर क्या अंतर रहा? और माया गई तब रोवन लगत है। और धन है, पद है, प्रतिष्ठा है। नाटक में देखोगे, पुतलियों के नाटक में, कि जब किसी पुतली का कुछ चला जाता है तो रोने लगती हैं। हमारा भी यही हाल है। जब हमारी प्रतिष्ठा गई, जब हमारा धन गया, जब हमारा वैभव गया, पद गया, सम्मान गया, तो हम भी रोने लगते हैं। तो हम में और एक पुतली में तो कोई अंतर नहीं है। कहते हैं बुल्लेशाह, माटी घोड़ा और माटी जोड़ा और माटी दा असवार। देखते हो, एक घोड़ा है, घोड़े पर कोई सवार है और फिर बहुत सुंदर सुंदर वस्त्र पहने हुए है और माटी दा असवार। तो घोड़ा भी माटी है, क्योंकि जिस घोड़े को हम जानते हैं वह शरीर रूप में जानते हैं, और जब तक शरीर रूप में जानते हैं तब तो वो माटी का ही घोड़ा है। जब तक चिन्मय पर हमारी नज़र नहीं है तब तक तो माटी का ही घोड़ा वो कहा जाएगा। और जो चढ़ा हुआ है, जो सवार है घोड़े पर, वो भी तो माटी का है, क्योंकि उसके शरीर पर हमारी नज़र है, उसके वस्त्रों पर हमारी नज़र है, और शरीर और वस्त्रों से ही हम उसको पहचान रहे हैं, तो फिर माटी का ही कहा जाएगा, क्योंकि मृण्मय ही है। जब चिन्मय पर हमारी नज़र नहीं है, और जो आश्चर्य की बात है, और लोग भी दूसरे के मृण्मय रूप को ही देखते हैं, और वो जो स्वयं है वह भी अपने आप को मृण्मय ही समझता है। तो माटी घोड़ा और माटी जोड़ा, कपड़ा भी जड़ ही है, मृण्मय ही है, और माटी दा असवार, और जो सवार है घोड़े पर वह भी क्षणभंगुर है, तो वह भी मृण्मय है, वह भी माटी का है। इसको एक नए अंदाज में सुनो। मिट्टी के घटसा है यह तन, फूटेगा यह जाने किस क्षण। जैसे माटी का घड़ा होता है, कभी भी चटक जाएगा, कभी भी टूट जाएगा, कभी भी फूट जाएगा। ऐसे ही हमारा शरीर भी है, कभी भी टूट सकता है, कभी भी फूट सकता है, कभी भी मर सकता है। तो ठूठे तरुसा गिर जाएगा। जैसे ठूठ कोई वृक्ष है, क्या भरोसा, कभी भी गिर जाएगा, कभी भी समाप्त हो जाएगा। ऐसे ही ये शरीर भी है ठूठे वृक्ष की तरह, और ठूठे तरुसा गिर जाएगा, फिर माटी में मिल जाएगा, फिर हश्र क्या होगा? वह पेड़ गिरता है और फिर नष्ट होता है और माटी में मिल जाता है। ऐसे ही हमारी माटी की काया माटी में एक दिन मिल जाती है।
कहते हैं बुल्लेशाह, माटी माटी नू दौड़ावे। एक आश्चर्यजनक बात दिखाई देती है कि लोग आपस में झगड़ा करते हैं, एक दूसरे के पीछे लगते हैं, एक दूसरे का पीछा करते हैं, और ऐसा ही है कि यह जो दौड़ा रहा है वह भी माटी का है, जो दौड़ रहा है वह भी माटी का है। दोनों तरफ केवल माटी का खेल है, दोनों तरफ केवल मृण्मय का खेल है, दोनों तरफ केवल क्षणभंगुर का खेल है। और माटी दा खड़कार, और कभी कभी तुम देखते हो कोई कोड़े से किसी को मार रहा है, जो पीटा जा रहा है वह भी माटी का है, जो पीट रहा है वह भी माटी का है, लेकिन बड़ा गुमान है, अपने आप को बहुत समझ रहा है कि हम कोड़े लेकर किसी को मार रहे हैं, किसी को परेशान कर रहे हैं, किसी के प्रति हिंसा कर रहे हैं। वो खुद नहीं समझता कि वो खुद भी कितना क्षणभंगुर है और अगले पल, किसी भी पल वो समाप्त हो सकता है। कहते हैं बुल्लेशाह, माटी माटी नू मारन लगी। जो मार रहा है वो भी माटी का है, जो पीटा जा रहा है वह भी माटी का है। और माटी दे हथियार, और जिन हथियारों का वो इस्तेमाल कर रहा है, प्रयोग कर रहा है, वह भी क्षणभंगुर है, वह भी जड़ है, वह भी मृण्मय है। तो फिर माटी माटी नू मारन लगी, माटी ही है, इधर भी माटी है उधर भी माटी है, दोनों तरफ माटी का खेल चल रहा है। और माटी दे हथियार, और जिसके द्वारा जो हथियार प्रयोग में आ रहे हैं वो हथियार भी जड़ हैं, वो हथियार भी मृण्मय हैं। जिसके लिए कृष्ण कहते हैं, दुर्योधन से कहते हैं कि सुनो दुर्योधन, मृतकों से पटी हुई भू है, पहचान कहाँ इसमें तू है। सब एक दिन मरने वाले हैं, बस तू पहचान कि तू इसमें कहाँ पर है। ऐसे ही अगर ये बोध हमको हो कि एक दिन मृत्यु आने वाली है और इसके पहले कि मृत्यु आके हमें दबोच ले, हमारे शरीर को दबोच ले, इसमें जो हमारा चिन्मय है, इसमें जो हमारा चैतन्य है, इसमें जो हमारी आत्मा है, अगर उस पर हमारी नज़र जाए तो समझो कि हम परम आनंद, परम चैतन्य और परम प्रेम में ज़िंदगी को जी सकते हैं। उसी की ओर बार बार बुल्लेशाह इशारा कर रहे हैं कि सब माटी का खेल चल रहा है, वो जो चिन्मय है उस पर तुम्हारी नज़र कब जाएगी। कहते हैं बुल्लेशाह, जिस माटी पर बहुते माटी सो माटी हंकार। अद्भुत उपमा दे रहे हैं। देखते हो जिसके पास बहुत धन है, बड़ा अहंकार में है, पद है, बड़ा अहंकार में है, प्रतिष्ठा है, बड़े अहंकार में है, लेकिन ये पद क्या है? माटी ही है। ये धन क्या है? माटी ही है। ये प्रतिष्ठा क्या है? ये माटी ही है। क्योंकि जो नष्ट हो जाने वाला है वह तो माटी ही तो है। जिस माटी पर बहुते माटी सो माटी हंकार, जिसको ताकत है, जिसको प्रतिष्ठा है, सम्मान है, ये सब माटी है। जिसके लिए दूलन दास कहते हैं, जग में जय दिन है जिंदगानी, या देही का कौन भरोसा, और उबसा भाटा पानी।
जितने दिन ये ज़िंदगी है बस चेत जाओ जरा। सारे संत कहते हैं, क्योंकि इसका भरोसा क्या है, इस दे, देह का क्या भरोसा है। जैसे ज्वार आता है, भाटा की तरह उतर आता है, समुद्र की लहरें उठती हैं और फिर गिर जाती हैं, ऐसे ही ये शरीर जन्म में उठा है और मृत्यु के समय गिर जाने वाला है। और उपजत मिटत बार नहीं लागत, कब उपजा और कब गया, कब नष्ट हुआ, इसमें समय नहीं लगता। क्या मगरूर गुमानी, क्या इतना अहंकार पाले हुए हो। कहते हैं बुल्लेशाह, माटी बाग बगीचा माटी और माटी दी गुलजार। और ये जो बाग बगीचा लोग लगाते हैं, महलों के चारों तरफ बाग है, बगीचा है और खूब फूलों की क्यारियां सजी हैं, उद्यान लगा है, ये सब माटी का ही खेल है। क्योंकि हमारी नज़र जब तक माटी पर है तब तक तो सब माटी का ही खेल है। इसको एक नए अंदाज में सुनो। चाहे कितना ही सुंदर हो, तन माटी में मिल जाता है, तुम चाहे जिस पथ को चुन लो, हर पथ मरघट को जाता है। इसलिए मौत की फिक्र करो, कुछ ध्यान धर्म का जिक्र करो। वैराग्यम शरणम गच्छामि, भज ओशो शरणम गच्छामि। कहते हैं बुल्लेशाह, माटी माटी नू वेखण आई। कोई दूल्हा सजा हुआ है, कोई दुल्हन बन करके सजी हुई है और सब लोग तमाशा देखने आते हैं। अरे उधर भी दूल्हा भी माटी है, दुल्हन भी माटी है, और जो तमाशा देखने आए हैं दूल्हा और दुल्हन को जो बाराती हैं वे भी माटी हैं। माटी माटी नू वेखण आई और माटी दिए बाहर। और जो रौनक देख रहे हो, चहल पहल देख रहे हो, ठीक से देखोगे तो पाओगे सब माटी की रौनक है, सब माटी का खेल है, सब माटी की लीला है। कहते हैं बुल्लेशाह, हम खेड़ फिर माटी होए और संसार की बहार लूट लो, लेकिन फिर माटी होना है। इस पर जब ध्यान जाएगा तुम्हारा, तभी अध्यात्म का की असली यात्रा शुरू होती है। जिसके लिए पलटू साहब कहते हैं, कै दिन का तोरा जियना रे नर चेत गंवार। ऐ गंवार जरा चेतो, कितने दिन जिंदगी है भला। कांची माटी के घैला हो फूटत नहीं बेर। ये कच्चे घड़े सा है, कब फूट जाएगा कोई ठिकाना नहीं है। और पानी बीच बतासा हो फूटत नहीं देर। जैसे बतासा है, पानी में रखा हुआ है, कितनी देर लगेगी गलने में। ऐसे ही हमारा शरीर कभी भी गल सकता है, कभी भी नष्ट हो सकता है। कहते हैं बुल्लेशाह, सौंदी पाँव पसार, हम खेड़ फिर माटी होवे, सौंदी पाँव पसार। सब बाहर लूट करके अंत में नष्ट हो जाना है और फिर अंत में पाँव पसार करके, लंबे पाँव पसार करके सदा के लिए सो जाना है और मृत्यु की गोद में हमें सो जाना है।
इसको एक नए अंदाज में सुनो। यह सुंदर कंचन सी काया कल माटी में मिल जाएगी, जिस पर अपना हक माना था सब मृत्यु छीन ले जाएगी। इसलिए बुल्ले शाह कहते हैं, बुल्ला एह बुझारत बुझे तालाह सिरो भूई भार। इस बुझारत को, इस बात को अगर ठीक से समझ लो, और तालाह सिरो भूई मार, और अगर इस बात को ठीक से समझ लो तो ये कर्म बंधों का जो बोझ लिए तुम चलते हो, इस बोझ को जल्दी उतार दो और चिन्मय होकर के जियो, आनंदित होकर जियो। हर आदमी कितना बोझ लिए चलता है, लेकिन ये सारा बोझ माटी का बोझ है, द्वैत का बोझ है। इसलिए कहते हैं कि ये द्वैत का बोझ अब जल्दी से उतार दो। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, कबीरा इश्क का माता दुई को दूर कर दिल से, जो चलना राह नाजुक है हमन सिर बोझ भारी क्या। अगर तुमको अध्यात्म के पथ पर, प्रभु के पथ पर, चिन्मय के पथ पर चलना है तो ये माटी का बोझ, कर्मबंधों का बोझ, ये सब उतार दो और भीतर चिन्मय को जानकर चिन्मय होकर के जियो। तुम भी किसी कामिल मुर्शिद से जुड़ो, नाम का भेद जानो, अपने चिन्मय आत्म स्वरूप को जानो और फिर कर्म बंधों की माटी को उतार फेंको। यही सहज योग है। हरिओम तत्सत।
Knowledge.